नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक वीडियो में। इस वीडियो में बात करेंगे आईबीएस का treatment at home. मैं यहाँ पर कोई डिकॉक्शन नहीं बनाने वाला हूँ, कोई ऐसा फ्रूट वगैरह ऐसा नहीं करने वाला हूँ। मैं आपको प्रैक्टिकल नॉलेज दूंगा आईबीएस को कैसे हराना है, आईबीएस को कैसे जड़ से उखाड़ के फेंकना है। उसके लिए आईबीएस के मेडिकेशंस जो भी आप अभी तक ले रहे हो, वो मेडिकेशंस ज़्यादातर केस में कोई काम का नहीं है। मेडिकेशंस बहुत कॉस्टली आता है और वहाँ पे जो मेडिसिन्स आते हैं वो बहुत टाइम से आप लोगे तो हैबिट फॉर्मिंग बनेगा और बेसिकली कोई काम नहीं होगा। पर्सनली एक्सपीरियंस किया हूँ मैंने आईबीएस को, मेरा खुद में I B S from two thousand fourteen diagnosed with I B S, और उसी हिसाब से मैं ये वीडियो आपको बना रहा हूँ कि आईबीएस ऐसा बीमारी है जो आपके वर्क स्टाइल, लाइफ स्टाइल के साथ एसोसिएटेड होता है, और वह लाइफ स्टाइल के साथ जब एसोसिएट होगा, मतलब अगर आप कोई फिक्स्ड रूटीन फॉलो नहीं करोगे, अगर आपका जो काम होता है वो फिक्स्ड विथ समथिंग होगा, जहाँ पर बाहर निकालना हर रोज़ ज़रूरी नहीं होता है, क्योंकि वर्क फ्रॉम होम तो एक दो साल से चल रहा है, मगर हमारे लाइफ में वर्क फ्रॉम होम तो टू थाउजेंड ट्वेल्व थर्टीन से चल रहा है, क्योंकि हम ऑनलाइन ही काम करते थे। तो वहाँ पर करते करते पता भी नहीं था कि कौन सी क्या चीज़ है बीमारी, तब जाए डायग्नोस किया तो वो आईबीएस कहलाया। तो आईबीएस में मेरे तरफ जो मेरे हिसाब से जो सिम्टम्स थे वो थे राइट लोअर एब्डोमेन पेन। तो मुझे लगा था अपेंडिक्स का कोई इशू है, मगर वो इशू नहीं था, वो आईबीएस था। अब आईबीएस जब डायग्नोज हुआ था, जब बाकी आईबीएस तब कहा जाता है जब बाकी सारे के सारे डिजीज़ को डायग्नोज करके पता चलता है कि ये सारे कुछ नहीं है, इंडोस्कोपी हुआ, कोलोनोस्कोपी हुआ, आपको यूएसजी अल्ट्रासाउंड किया गया, सब कुछ, ब्लड टेस्ट हुआ, सब नॉर्मल, फिर भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आना, तो वो आईबीएस का सिम्टम कहा जाता है। और तब जब आईबीएस होता है, इरिट जो जिसको बोलते हैं irritable bowel syndrome, और आईबीडी एक अलग टर्म है जिसको बोलते हैं इन्फ्लेमेटरी बावेल डिजीज, दो टोटली अलग प्रकार के हैं। लोग इसको कंफ्यूज करते हैं, कंफ्यूज मत करना। आईबीडी मोर सीरियस होता है, आईबीएस उतना सीरियस नहीं होता है। अब आईबीएस अगर आप देखो इंडिया में, तो मुझे लगता है अभी के अभी जो सिचुएशन इंडिया में लगभग फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन का आईबीएस है, उनको पता भी नहीं है आईबीएस है। तो आईबीएस एक ऐसा प्रॉब्लम है जहाँ पे ब्रेन और अपने डाइजेस्टिव सिस्टम के बीच का जो ब्रिज, वहाँ पे कोई गड़बड़ होता है। तो ये कैसे होता है, क्या होता है, अभी तक कुछ आइडिया नहीं है हमें, कोई भी डेटा हमारे पास नहीं है। मगर हमें पता है कि ब्रेन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके डाइजेशन के साथ, पेरिस्टालसिस के साथ। तो उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आता है, ताकि अगर कोई इंसान अगर ज़्यादातर काम कर रहा है जो ब्रेन को यूटिलाइज करके होता है, क्रिएटिव काम करते हैं, कंप्यूटर के सामने बैठ के ज़्यादा काम करते हैं, बॉडीली एक्सरसाइज कम करते हैं, धीरे धीरे क्या होगा, उनको ये सारे प्रॉब्लम आना शुरू होता है।
और नींद का भी उसमें एक साइकिल इंपॉर्टेंट होता है। अगर नींद का साइकिल भी ठीक ना हो, अलग अलग टाइम पे सो रहे हो, बॉडी को आप नॉर्मल एक जो बॉडी की रूटीन है, जो एक बॉडी की क्लॉक है, उससे बाहर लेके जा रहे हो, तब जाके आईबीएस बनता है, आईबीएस होता है। अब आईबीएस दोनों प्रकार के, I B S D, I B S diarrhoeal predominant, I B S constipation predominant. तो मेरे में तो आईबीएस डायरियल प्रीडोमिनेंट था, तो उसको ठीक करने के लिए मैंने बहुत सारे मेडिकेशंस लिए, बहुत सारे डॉक्टर्स को कंसल्ट किए कोलकाता में, कोलकाता के बाहर अलग स्टेट्स में, मगर ultimately with so much almost मैंने तकरीबन लाख रुपए खर्चा कर दिए मेडिसिन लेके, सारे कुछ करके, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। मतलब literally those medications thirty forty rupees piece of a tablet of nothing. फिर बाद में एक टाइम आया जब मुझे सोचना पड़ा कि I need to do something with my with my own figure, with my own body, with my health, otherwise it's not going to help me. क्योंकि मुझे एकेडमिकली एक्सेल करना है, मुझे प्रोफेशनली करना है, उसके साथ अगर मैं फिजिकली नहीं कर पाता हूँ तो कुछ काम नहीं बनेगा। तो in that time when I decided to stop taking the medications, एक दिन बहुत ही ऐसे करके मैं मेडिकेशन नहीं लूँगा, मैं देखता हूँ क्या होता है, कितने दिन ये एपिसोड आता है। क्योंकि जो एपिसोड ऑफ डायरिया होता था वो एपिसोड होता था वीकली एक बार, या फिर दस दिन में एक बार, दो हफ्ते में एक बार, तो ये प्रोसेस चलता रहता था और कोई भी कारण नहीं है, you can not connect it with anything. लोग बोलते हैं कि फूड के साथ कनेक्टेड है। मैं आपको बोलता हूँ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से कि अगर आप ऐसा लोग बोलते हैं कि अगर आप अच्छे से खाना खाओ, मतलब फ्रूट्स लो, वेजिटेबल्स लो, पानी ठीक से पियो, ठीक रहोगे, जंक फूड लोगे, बाहर के फूड लोगे तो ठीक नहीं रहोगे। ये तो नॉर्मली हेल्थ के लिए बोलते ही हैं, मगर इन आईबीएस मैंने जो प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया कि कोई भी कारण फिट नहीं बैठता है। मैं दस बीस दिन, एक दो महीने, तीन महीने कंटिन्यूसली घर का खाना खा के भी आईबीएस का एपिसोड मेरे हुआ, और मैं कंटिन्यूअस मतलब ऐसे देखो कि बाहर का बिरयानी खा लिया, बाहर का रिच खाना खाया, फिर भी मुझे कुछ नहीं हुआ, ऐसा भी हुआ। तो बेसिकली ये एक लोचा जो ब्रेन और इंटेस्टाइन के साथ है, ये अभी तक कनेक्ट नहीं, जो पाथवेज है अभी तक हमें पता नहीं है। तो हमें लगता है कि कोई एक मेडिकेशंस जो रिफैक्सिमिन एंटीबायोटिक है वो इस पाथवे में कहीं पे काम करता है, हमें पाथवे नहीं पता, हमें पता है कि रिफैक्सिमिन जाके कहीं पे काम करता है, कहीं पे तो प्रिवेंट करता है, तो रिफैक्सिमिन एंटीबायोटिक दिया जाता है इसके कारण, और थोड़ा बहुत यहाँ पे बेनिफिट मिलता भी है, मगर एग्जैक्टली वो कैसे काम करता है, क्या करता है, किसी को नहीं पता, क्योंकि अभी तक वो प्रोसेस क्लियर नहीं है हमारे सामने। अब देखो, तब मुझे क्या करना था कि देखो ये फूड से नहीं हो रहा है, ये मेडिसिन से नहीं हो रहा है, तो मुझे क्या करना था, मुझे ये आईबीएस का जो प्रॉब्लम, जो दिमाग का प्रॉब्लम है, I B S is a problem of your brain, not a problem of your intestine. I repeat, it's mostly a problem of your brain and not a problem of your intestine. तो आपको ब्रेन के ऊपर काम करना है, आपको खुद की ब्रेन के ऊपर काबू पाना है।
अब जिस वजह से ये पा सको, अगर आप मेडि मेडिटेशन करके पा सको पाओ, अगर आप योगा करके पा सको पाओ, अगर आप खुद को समझा पाओ कि ये कोई बीमारी नहीं है, जो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है जब आईबीएस कंटिन्यू चलता है, आपका सोशल लाइफ का पूरा एकदम ख़त्म हो जाता है, क्योंकि सोशल लाइफ नहीं होगा, आप आप प्रिपेयर नहीं रहोगे, कहीं पे जा रहे हो, आप एंजाइटी डिसऑर्डर से भी हो सकता है, काम ज़्यादा रह रहा है, आपको काम करना है, इसका स्ट्रेस के वजह से हो सकता है। I B S is triggered by stress and anxiety. जब भी स्ट्रेस बढ़ता है तो आईबीएस होगा। ये चीज़ मैं कोरिलेट किया कि स्ट्रेस और एंजाइटी, और जब स्ट्रेस ज़्यादा रहता है आईबीएस स्टार्ट हुआ, उसके वजह से फिर से एंजाइटी हुआ, फिर से आईबीएस हुआ, तो ये चीज़ ठीक नहीं होता है। आप मेडिकेशन पे मेडिकेशन लोगे ठीक नहीं होगा। तो आपको खुद की ये जो एंजाइटी, खुद की ये जो फियर्स, इसको कंट्रोल करना है। तो शायद ये मोटिवेशन टाइप लग रहा है, मगर यही चीज़ है, ये बीमारी पेट की नहीं है, ये दिमाग की बीमारी है भाई। आपको उस चीज़ को बाहर फेंकना है। तो मैंने देखा कि मैं सब कुछ बंद कर दिया, मेडिकेशंस लेना बंद कर दिया, मैंने सब कुछ बंद करके देखो कि मेडिकेशन लेने के बाद भी मुझे मंथली एक या दो बार हो रहा है। अब कुछ मेडिकेशंस कंटिन्यू करने के बाद हुआ है, एक दो महीने तक नहीं हुआ, तो थोड़ा कॉन्फिडेंस आया कि चलो ठीक हो रहे हैं। फिर धीरे धीरे दो महीने के बाद फिर से हो गया। जब भी फिर से और एक एपिसोड आ गया तो फिर से एंजाइटी और फिर से उसके कारण सेकेंड एपिसोड। तो इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए मैंने क्या किया, मैंने धीरे धीरे अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई किया, मैंने मेरे फूड हैबिट्स को मॉडिफाई किए और मैंने काम करने के तरीके को भी मॉडिफाई किया। और ये सारे चीज़ करने के साथ साथ मैंने जो रूटीन चेंज किया अपना, अब यकीन नहीं मानोगे कि एक टाइम आया था जब there was like near about six to eight medications every single day मैं ले रहा था फॉर आईबीएस, फिर भी वो कंट्रोल नहीं हो पा रहा था। फिर जाके सारे मेडिकेशंस को पिछले साल मैंने ऐसे दो साल पहले actually I have been out of this near about one and half year till now I am out of I B S. और वहाँ पे मैंने देखा ऐसा इतना मेडिकेशंस नियर अबाउट, मतलब वहाँ पे भी चार पाँच हज़ार की मेडिकेशंस ऐसे मैंने उसको बांध के फेंक दिया बाहर, चलो फेंक देता हूँ और मुझे नहीं चाहिए, मुझे पता चल गया कि मुझे क्या करना है, किस चीज़ से आईबीएस कम होता है। और वो चीज़ है आपको स्ट्रेस रिलीव करना है, वो चीज़ है आपको अपने आप को अपने दिमाग के ऊपर काबू रखना है, एंजाइटी होने से रोकना है, स्ट्रेस को दूर रखना है, और उसके हिसाब से ही ये आईबीएस को आप हरा पाओगे, आईबीएस के ऊपर आप आ पाओगे। क्योंकि अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग प्रोसेस हैं। जिन लोगों के लिए प्रैक्टिकल, कभी भी मैंने मैंने जब किसी आ, मेरे दोस्त हैं कुछ कोई हैं जहाँ पर मैं जाके पूछ सकता हूँ कि न्यूट्रिशनिस्ट के बताओ न्यूट्रिशन में क्या लेना है, न्यूट्रिशनिस्ट जो आपको चार्ट बना के देगा that is bogus, that is bogus. Ninety nine percent of the cases वो प्रैक्टिकली नहीं रहता है। अगर कोई न्यूट्रिशनिस्ट आपको एक ऐसा चार्ट दे जिसको आप सुबह से आपको उसको मेंटेन करने में लग जाओ तो आप काम कैसे करोगे दिन भर? आपको प्रैक्टिकली सोचना है कि मैं ये खाता हूँ, मैं ये नहीं खाता हूँ, तो मुझे जो खाता हूँ उसके अंदर मुझे करना है जो करना है।
तो मुझे अगर वेट गेन करना था, मुझे उसके अंदर करना था, मुझे उसी के अंदर इंटेक करना था, प्रोटीन इंटेक करना था हाईली, फैट कमाना घटाना था बॉडी से, तो फैट इंटेक घटा के मुझे प्रोटीन इंटेक बढ़ाना था। तो मैं खुद के हिसाब से रूटीन प्लान किया और उसके हिसाब से मैंने काम किया। And obviously I know about my body कि मेरे बॉडी क्या सिग्नल दे रहा है, क्या काम कर रहा है। I know about the human body, how it works, तो मुझे वो पता था, उसके हिसाब से मैं काम किया और उसको यूटिलाइज करके I have been over I B S. मैं नहीं कहूँगा कि मेरे आईबीएस कभी नहीं होगा फ्यूचर में, हो सकता है फ्यूचर में कोई एक दो एपिसोड फिर से आए, मगर मुझे अब पता है कि क्या कर, करना है, कैसे हैंडल करना है। हाँ, फूड बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो फूड का एक हिस्सा, अब यहाँ पे कोई रिटर्न नहीं होता है कि ये ये खाना खाने से होता है। जैसे कॉफ़ी मेरे अंदर ये ट्रिगर करता है तो मैं कॉफ़ी नहीं पीता हूँ, तो इसी के कारण आपको जो जो चीज़ है जो ये ट्रिगर करता है तो वो चीज़ आपको अवॉइड करना चाहिए। मेरे अंदर ये कॉफ़ी ट्रिगर करता है, मेरे अंदर ये आ, जो पेपर वो ट्रिगर करता है, तो मैं वो चीज़ को बाहर रखता हूँ, मैं वो चीज़ खाता ही नहीं हूँ, ठीक है। तो वो एक मैप, वो चीज़ आपको रखना है कि ये खाने से मुझे हो रहा है, ये खाने से नहीं होता है, तो जो खाने से होना है मैं नहीं खाऊंगा वो चीज़, बस मुझे मेडिसिन नहीं लेना है, मैं खाना कुछ खाना जो है स्टॉप है बस, बाकी खाना जो चीज़ ठीक है उसको खाना है तो खाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके साथ साथ पानी पीना है ठीक अमाउंट में, और वो मैं नॉर्मली पीता था, मैं दिन में चार लीटर पानी ऐसे ही पीता हूँ, तो चार से पाँच लीटर पानी मैं ऐसे पीता हूँ। अगर आप तीन लीटर भी पीता हो ठीक है, that's not a problem. उसके साथ साथ आपको ये देखना है कि अगर एक्यूट फेज पे अगर अगर आप हो जो डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेटेड, तो आपको मेडिसिन लेना है उस फेज को ठीक करने के लिए। मगर रेगुलेशन मतलब ये क्योर अगर चाहिए आपको तो सिर्फ मेडिकेशन से नहीं होगा, आपको एक्सरसाइज करना पड़ेगा, आपको बॉडी को इंटेंसिव एक ट्रेनिंग में से गुजारना पड़ेगा जहां पे बॉडी एंगेज हो, आपकी ब्रेन एंगेज हो, जो ब्रेन के मोटर फंक्शंस है, बॉडी के मोटर फंक्शंस ब्रेन के साथ कनेक्टेड है, वो एंगेज हो। तो आप अगर आप घर से काम करते हो बंद करो, आप घर से काम करते हो तो बाहर निकलो, बाहर निकल के कुछ ना कुछ करो, हर रोज़ कुछ ना कुछ टाइम दो, जॉगिंग करने जाओ या फिर कुछ करो। जो फिजिकल एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है, विदाउट फिजिकल एक्टिविटी नहीं होगा। आपको लगता है कि घर में आप बैठ के काम करते हो, इंपॉर्टेंट है, ज़रूर इंपॉर्टेंट है, उसके बाद जाके आप करो। और दिन ब दिन लोगों को घर पे काम करने का जो चस्का है वो बढ़ रहा है, लोग कर भी रहे हैं। ये जो सोशल मीडिया है वो घर पे बैठ के ही होता है। तो ये सारी चीज़ घर के बैठ के करने के साथ साथ जो है आईबीएस का जो प्रॉब्लम है वो बढ़े और बढ़ रहा है। अगर देखो यूएस में जो डेवलप्ड कंट्री है वहाँ पे आईबीएस बहुत ज़्यादा मात्रा में लोगों में बहुत अवेयरनेस भी है, वहाँ पे तो हर साल लोग नॉर्मली कोलोनोस्कोपी करते हैं ये जांच करने के लिए। तो यहाँ पर आपको ये देखना है कि आप में आईबीएस अगर हो, हो रहा है या फिर हो, होने के स्टार्ट है, संभावनाएं हैं, आपको लग रहा है ऐसा हो रहा है, तो आपको इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए एक्सरसाइज को स्टार्ट करना है, एक्सरसाइज को फिक्स करना है बॉडी में। दिन में एक्सरसाइज को प्राइमरी प्रायोरिटी रखो, काम बाद में होगा, अदरवाइज आईबीएस से आप बाहर नहीं आ पाओगे। तो ये सारी चीज़ आप फॉलो करो तो देखो आईबीएस से आप छुटकारा पा सकते हो। और रूटीन खुद को फॉलो करना है, आपको देखना है किस चीज़ को करने पे आईबीएस कम हो रहा है, किस चीज़ को करने पे ज़्यादा हो रहा है, उससे बाहर रहो, ठीक है। तो यही बात होता है आईबीएस की treatment at home.
शायद हर किसी को ये वीडियो अच्छा ना लगे, शायद लगे कि मैंने कुछ ऐसे लिस्ट नहीं दिया कि आप ये पियो, करेले के जूस, ये जूस, वो वो, ऐसा नहीं होता है। ये वीडियो बनाने के लिए बनाते हैं, मगर अगर किसी को आईबीएस सच में है वो कनेक्ट कर पाएगा इस चीज़ से। आपको कैसे पता चलेगा आपके पास आईबीएस, आपको आईबीएस हुआ है? अगर आपको ऐसा कोई दर्द रहे आपकी लोअर एब्डोमेन में, कहीं पे राइट या लेफ्ट साइड में दर्द हो, और वो दर्द मतलब महीने में दो तीन बार ऐसा होता रहे, उसके साथ साथ कॉन्स्टिपेशन या फिर डायरिया होता रहे, जो डायरिया को आप एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे, मतलब ऐसा नहीं कि इन्फेक्शन हो रहा है, आप कोई ऐसे आ, खाना खा लिया जिसके इन्फेक्शन के कारण डायरिया हो रहा है, नहीं, नॉर्मल खाना खा रहे हो फिर भी डायरिया हो रहा है या फिर फिर भी कॉन्स्टिपेशन हो रहा है और वो ठीक नहीं हो पा रहा है। आपको जब आप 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 बाथरूम से बाहर आ रहे हो, आपको लग रहा है कि यार एक बार में क्लियर नहीं हो रहा है, आपको तीन बार चार बार दिन में जाना पड़ रहा है। और आईबीएस डी में ऐसा होता है कि दिन में सात आठ बार भी लोग को जाना पड़ता है। तो आपको सोशल लाइफ में क्या रह जाएगा, आप कहीं फंक्शन अटेंड करने नहीं जा पाओगे, कहीं पे नहीं जा पाओगे। आपको लगेगा कि जब भी जाऊंगा तो मुझे टॉयलेट की, एक नज़दीक टॉयलेट की ज़रूरी ज़रूरियत आपको चाहिए होगा। तो ये सारे प्रॉब्लम होता है आईबीएस की, और एक आईबीएस जिनको है वही ये प्रॉब्लम को सॉल्व मतलब सोच सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं। तो मैं आपको डराना नहीं चाहता, मगर आपको ये ये सारे प्रॉब्लम हो रहा है तो मैंने जो चीज़ आपको बोला आप फॉलो करो, करके देखो और मेंटेन करो कुछ कुछ चीज़, जैसे मैंने बताया कि फूड का जो एक लिस्ट वो मेंटेन करना, उसके साथ एक्सरसाइज करो और कंट्रोल ओवर your mind. क्या आपको आईबीएस है? आईबीएस एक ऐसा बीमारी है जिसको आप दूर रख सकते हो, इनक्यूरेबल बीमारी है, अभी तक तो कोई मेडिसिन नहीं जिससे क्यूर हो। बहुत सारी बीमारी दुनिया में इनक्यूरेबल है, मगर ये बिनाइन है, इसमें कोई डेंजरस चीज़ नहीं है इस बीमारी में। तो आप ये दूर रख सकते हो, लाइफ लॉन्ग आप, आप तो रख सकते हो, दूर रख सकते हो, दूर रखने की कोशिश करो। फूड जो ट्रिगरिंग फूड है उससे बाहर रहो और हेल्दी एक्सरसाइज करो और have a control over your brain and you will cure I B S. Okay, तो चलिए चलते हैं, बाद में मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना इस चैनल को, ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। और अगर आपको आईबीएस है और आपके आईबीएस का ये जो एपिसोड्स हैं या फिर आईबीएस का जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करना कमेंट सेक्शन पे। Thank you.